आप मेंसे कितने लोग हैं जो बहुत excited हैं आज के session को ले करके तो अब मैं जैसे ही आपको नाम बताऊंगा उनका जो हमारे आज की guest है तो आपका जो excitement level है वो और बढ़ जाएगा ये बताने से पहले के guest कौन है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ YouTube के बारे में YouTube में क्या है कि पूरे world की अगर बात करी जाए तो करोडो channels है जो अलग-अलग genres में है अलग-अलग categories में है उसमें से दो बड़ी categories है motivation और education पूरे world में जो world का number one motivation channel है वो मेरा है और जो world का number one education channel है किसी independent creator का वो उनका है जो कि हमारे guest है उनके 17 million से जादा subscribers है मुआ हो दूता पूरे भी इंड़ा है घनसर का है जाइदी क expressions क्या है इससे पहले कि audience आपसे कुछ उचे या interact करें, मेरे mind में एक question है आपके लिए, जो बच्चे है, वो आपके इतने दिवाने क्यों है, इतने पागल क्यों है आपके पीछे, मतलब मेरे comment section में भरा पड़ाता, खान सर कब आएंगे, खान सर कब आएंगे, मतलब ऐसा क्या जादू क्योंकि हम दुका तो एक्जेक्ट है वहीं पढ़ाना है, तो हम लोग का मेन है कि बच्चों को जो जरूवत रहती है, कि अगर लड़का पढ़ने आए उसके मन में कोई डाउट न राजाए, हम उसको कहते हैं कि हम तुम्हें पढ़ा रहे हैं हम तुम्हें तो भूल के दि हमारा इंडियन कल्चर गुरुदक्षिना है, उस हिसाब से वह सही है, अक्सीजन जैसे जिन्दगी के लिए ज़रूरी है वैसे एजुकेशन ज़रूरी है, कोई यह नहीं कह सकता है कि पैसे के वज़े से खानसर के यहां से लोड़ गया, क्या बात, मैंने देखा कि आपका अमरत, हम कन्फूज हो गए बापरेश तो हम एक ही दिन में वीडियो शूट किया पढ़ने वाला टॉपिक था हमको उसके बाद कभी वीडियो नहीं छे साथ वीडियो एक ही बार सूट कर लिये और एक जो जिनका कैमरा वगर था में पास कैमरे भी नही थे उस ताइम और क कैमरा 35,000 का था तो छे महीना इसी में लग गया जो 25,000 इसी में पहुंच जाएगा तो उनके कैमरे से सूट किये उन्होंने कोई चार्ज लिया उसके बाद हम छोड़ी दिये लोगड़ा तब हम कैं आप कैसे पढ़ाएंगे तो एक दिन दो दिन करते करते अचानक लंबा ह तब हमको लगए याद है कि ओ हो मेरा एक चैनल भी है वहाँ पर तूस समय उस पे लगबाग 30,000 सुट्काइबर हो चुके थे तो जैसे लॉगड़ा लगए तो पढ़ाना चालू किया और पता नहीं किया लोगों को पढ़ाई में इतना इंट्रेस्ट अगया कि आपका जो बीच बीच में थोड़ा बच छोड़ते रहते हैं मतलब जो एंटेइन्मेंट चलता रहता है ये बात हम देखे जब हम गुलाम थे नहीं तो अंग्रेजु ने एक चाल चला था कि भारत को हम फीजिकली गुलाम रखेंगे सो दोस साल मेंटली हजार साल कर देंगे उन् उसे समझाना वो समझा की नहीं समझा अगर लड़का आपके समझाने के बाद डाउट रह गया तो आपकी गलती है लड़का हमसे पुछता है सर इतनी भीड़ है आपके पास तो कैसे सर डाउट केसे पूछेंगे हम करिया तुम्हा दाउट बचेगा तब ना पूछेगा आपके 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 चैनल की ग्रोथ हुई है जैसे आप खुद ही बता रहे हैं कि लोगडाउन के टाम पे आपके 30,000 के करीब सब्सक्राइबर्स ते आज की डेट में 17,000,000 है और मेरा एक क्वेशन और है इससे पहले के ओडियंस में से आपसे कोई काई भर आप ऐसी भी टॉपिक्स टॉच करते हैं जो फोड़े से कॉंट्रोवर्शल है या थोड़े से संसिटिव हैं जिसके ओपर बात करने की हिम्मत बहुत ही कम लोगों में है तो आपको कभी यह नहीं लगता है कि कहीं ज्यादा तो नहीं हो रहा है इसको थोड़ा रो और मैंने यूट्यूब पे देखा कुछ वीडियो में कि आपका जो इंसिट्यूट है वहाँ पर आज से कुछ साल पहले कुछ बम गिरे थे कुछ गिरे थे कुछ तो बहुत सॉलीड जगा गिरा था फटा नहीं हो मतलब आपके आसपस बम को भी पता है कि टीचर की इज़त किया जाता है क्या बात है क्या बात है मैं समझ पा रहा हूं कि ये आपके अंदर जो attitude है ये कहां से आ रहा है क्योंकि आप बच्पन से ही फौज में जाना चाते थे तो आप जंग के मैदान में ही खड़े है एक तरीके से बस फर्क यह है कि आपके हाथ में कलम है हतियार ना हो करके हतियार से एक आदमी की जान जा सकती है कलम से बहुत ताकत होता है सिख्षा एक ऐसा अथियार है, हर कूरितियों से लड़ सकता है, हर तरह की समस्याओं से, और यह एक ऐसा अथियार है, यह मेटल डिटेक्टर में भी नहीं पकड़ाता है मेरा कुस्चन यह है कि अभी प्राइवेट ओगनाइजेसंस में, पीटिने का पनिस्मेंट का यह सिस्टम जो है खतम हो गया है, हम आपके वीडियो में देखे हैं सर का आप एक बड़ा सा रोल रखे रहते हैं, पुलिस वाला लाठी हो, पुलिस वाला लाठी है, और स्टेज मतलब की बच्चे मतलब की डरते नहीं आपसे और इस तरीके से कैसे कनेक्टेड हैं आपसे है ना, और एक और कॉस्टन सर, यू पीसी का जो आप अपना बैच स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, उसके बारा भी पताईये सर क्यूंकि मुझे मतलब कुस इस्यो करना है सर, और Santheef सर को देख लिये हैं, मेरा तो बैस ऑफ जाना है, क्या हो जाना है, पूरा कम्प्लीट करो, आपने कि अपने की बात इगी, तूसको हम पूरे बहतरी नग से पढ़ाएंग से पढ़ुएंगे, लेकिए सरु आपला करो, अ जब सजा देने की बात आईगी न तो वो भी बहतरीन धंग से होगा, इसे थोड़ी होगा कि बस एक के चीज बहतरीन धंग से होगा, और डर का होना बहुत ज़रूरी है, यह डर भी अपने आप में एक मोटिवेशन है, क्योंकि जब आपके अंदर एक थोड़ा सा डर रहे न और हमारा वही रहता ही हम तो जादे तर हमारे स्टुडेंट देगे तो किसी के रिक्सा वला सब्जी वला यही लोग इनको तर रही संपत्ति नहीं होती है, फीज कहां से भरेंगे मापप, उसके रहें कहां से, तो ओल ओवर इंडिया से, कस्मी से, कन्या कुमारी तक, गरी पुलिस काई ही हो, और मारते हो, कि मतला अगर कोई लड़की छेड़ता है या इसा, कोई भी उल्टा पुल्टा करता है, कुछ भी गल्ती करेंगे तो पिटाएंगे वो यहां पे, ऑन कैमरे जैसे भी रहें कुछ भी पिटाना तो उनको फीक्स है, एक तो कोई मतला बिधा सबसे बढ़ा डर क्या है, आप दोनों का, फौजी को डरे नहीं लगता है, बाकी अफसार से पुझी है, आज के सेशन से पहले कोई डर नहीं था, लेकिन अब मुझे इनकी डंडे भाली कहानिया सुन करके डर लग रहा है, कि कहीं मैंने गल्ती से कुछ बोल दिया, और इन और नहीं मेरी पिटाई कर दी, तो बहुत बुरा हो जाएगा, तो इसलिए हमको थोड़ा डर लग रहा है, आपी डिली किते गंटे क्लासे होती है, छे, साथ गंटे, अभी भी कुदी करते हो आप, हमारे स्टाप परिशान रहते हैं, आप देड दो बज़े सोते हैं, और आप दो बज़े सोया थोड़ी रहा है, परिशान रहत दीन में सोते ही नहीं है, विचारा कहीं जाके सोते रहता है, सीड बांधिया कि तुमी इस समय सोजना तुमी इर सोजना अपकी शादी हो गई और नहीं अगी अभी? मेरी खुछाली देख आप अप आप आइडिय है दोनों को, आज फर्स टाइम लाइफ देख रहे हूं तो बहुत अच्छा लग रहा है, तो मेरा कोशन यह है सर आप से, जब हम लाइफ में कोई डिसीजन लेते हैं, कि हमें ये पर्टिकुलर चीज करनी है, और क्योंकि हम डिसीजन लेते हैं, तो हमारी आदत है कि पहले कैसे हम जो दूसरे के ओपिनियन हैं, उनको अफेक्ट ना होने देए बने उपर दूसरे से सला लेने से पहले, एक बार खुद उस पर रिसर्च कर लेना चाहिए, ताकि आप सामने वाला क्या सला दे रहा है, आपको समझ में आना चाहिए यहां पर, कई बार ऐसे होते हैं क पहले आपको R&D करना पड़ता है, और जिन्दगी हो या गाड़ी, जीतेगा वही जो टाइम पर गियर चेंज कर रहा है, तो डिसिजन चेंज करना बहुत जादे गलप नहीं है, इन्होंने बहुत अच्छी बात कही है, और मैं इसी बात पर थोड़ा सा और आड़ आड़ डिपेंडी है करता है कि वह की बोल रही उसका basis क्या है, क्या वो किसी चेंज की लिऄ सी बोल रही है, य है, और पिर उत इसी बहुत बात भी हो सकता है, जो आपने पहले लिया था और वो ! सकता है सर मेरा कोश्चन दोनों से है आप से हाउ टो डिल प्रोक्रास्टिनेशन एंड लेजिनेस हमारा ब्रेन यह बहुत आलसी टाइप का इसको आराम खोजना पसंद है अब थोड़ा सा भी इसको आराम क्यों लेकर चले गा ना तो फिर उधरी रहेगा आप सोचेंगे दस म दो घंटा बना देगा उसको टॉर्चर किज़े तब दस मिनट बाद में उसको आप उस पर हावी मों कर रहा है कि हमको अराम चाहिए अपको यहाँ आराम मिलेगा पहले काम पहले काम फिर मिलेगा तो आप उसके हिसाफ से मचल आपका मन कर रहे थावसर देख लेते हैं क्यों पहले काम कर लिजे बाद में देखेगा ना नोटिफिकेशन आप हाभी मत होने दीजें आप अगर आप पांच मिनट भी थोड़ा सा लूच पड़े ना थोड़ा सा कमर सीधा कर लेते हैं दो घंटा बरबात कर दिया आपको हाभी मत होने दीजेगा उसको अपने उपर प्रोक्रयस्टिनेशन को तोड़ने का एक ही तरीका है सबसे चोटे ले लेवल पर ले आगर कि उस गोल को तोड़ दो यानि वो गोल बहुत बड़ा है, उसको break down करो, उसके सबसे पहले step पे आ जो, कि उसको achieve करने का सबसे पहला step क्या है, जैसे गाड़ी चलाना सीखना है, उसको सबसे पहला step क्या है, अगर घर में कोई नहीं है सिखाने वाला या सिखाने वाली, तो बाहर जा करके जो गाड़ी analysis of analysis, कि आप सोचते चले जा रहे हैं अपने माइंड में यह करूंगा, वो करूंगा, वो करूंगा, वो करूंगा, और प्रोक्रास्टिनेट हो रहा है, वो चीज तलती चली जा रहे है, तो उसको छोटे चोटे चोटे लेवल पर break down करके उसको कर दो, that is number one, और जैसी करना करते हो, कोशिश करो कि उसको जब तक कि आप सही से नहीं कर लेते हो, उसको छोड़ना नहीं है, तो आपकी laziness भी खतम हो जाएगी, कई लोगों, हमने थे कहा है, जो सब्ता में कुछ भी नहीं करता हूँ भी संडे को आराम कर रहा है, वैसे कहा भी जाता है, कि अगर कोई क क्या है, कि आप समझते है कि नहीं यह बहुत आगेजी गल, व कि काम को खतम करने कःगे कभी आराम नहीं करेंगे, एक काम खतम हुआ उसको लगे यह खतम होगे अब दूसरा करना चाहिए, और वहीं ज कुछे के जाद हैं कि जिसे हम क्या ही नीज पढ़ाई करी नी तो कभी सदेखी डीली टारगेट देय deck τοthers अल Comics और अगार अंगेट कंपलीट भी reward फेर इड़िटेशन यश्ति एंग हमेलेदे, राब हमें अच्ति एखाभा में यूज्या नीजिसे ह to पढ़ रहा है, कोई पहली बार भी पढ़ना ही चालू किया, उसको देख कि 8 घंटा पढ़ेगा, तो पढ़ाईए छोड़ देगा, तो आप अपनी छमता के इसाब से देखिए, कि आप कितना पढ़ सकते हैं, अगर आपने एक घंटे को बना लिया, कि हम एक घंटा पढ़ सक संदीजदर का मोटिवेशन देख के इसका मतलब क्या कि ट्रेन के आगे खड़ा हो जाएंगे, ढगेल देंगे तुमको, अहला कि ऐसा कर देते हैं, लेकिन ऐसा करिये का लोग, नहीं, छमता पता होना चाहिए, आपके अंदर एंजाइटी हो रही है, कि मैंने कर तो लिया ह है, आप यह नहीं कह रहे हैं, कि मैंने कुछ भी नहीं किया है, फिर मैंको एंजाइटी हो रही है, आप यह कह रहे हो, मैंने काफी कुछ कर लिया है, फिर भी एंजाइटी हो रही है, कि कहीं कुछ छूट तो नहीं गया है, तो बेसिकली आपको यह देखना है, कि अगर एलो आठ गंटे का उपने टार्गेट की चरदील है चे ब हडी आप डिया हो पर यह इसको परवार mister से माँको अपने बच्चे को ले करका अग्साइट इस एक माँको अपने बच्चे जैसे को अपने बच्छे को लें करके इंगायां त रधल को पुरन आ," जैसे एक माँ है उसको अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है थोड़ी सी भी तबित खराब हो जै उसको anxiety होती है चाहे बच्चा ठीक भी है डॉक्टर को नहीं होती है क्योंकि माँ को उस बच्चे से प्यार है तो that means कि आप अपनी पढ़ाई को ले करके serious हो इस वज़े से आप किंदर anxiety हो रही है which is normal जहां पर प्यार मुबबत होती है वहां पर थोड़ी बच्चा एंजाइटी तो होती ही है ना समझ रहे हूं ना मैं क्या कहना चाह रहा हूं आप लोग समझ रहे हूं ना मैं कहां जा रहा हूं जब वो किसी और से बात करती है तो anxiety होती है ना आपकी स्टोरियम ने सुनी थी तो एक टाइम आया था जब आप गंगा किनारे जाके बैठ गये थे उससे मैं आपको कुछ समझ नहीं आ रहा था तो उस समय मतलब आपने ये डिसिजन कैसे लिया कि अब आगे नहीं यहां से वापस जाना है रास्ता ही नहीं था घर जाने के लिए एटलिस नवे रुपे चाहिए थे जेव में 40 रुपे थे कैसे घर जाते है और हम गंगा की किनारे चुपचा बठे बठे हम कहीं कि अब बहुत टेंसन हो गया अब घर जाना चाहिए रूम पे और तो खिराई की रूम पे या अदमी असारे लोग रह ते गए महाँ पे तो रूम लॉक हो गया था तो खटखटा है तो उपर से गुस्सा से बोले जो ओनर थे क्या टाइम हो गया है तो नो दस बज रहा हो गाड़ी देखिये तो दो बज रहा था रात का दो धाई बज गया था तो होता है कई बार ऐसा समय आएगा कि लगेगा जै वो सब इतने कामयाब नहीं हो पाई जितने के आप होए तो आपके अंदर ऐसा कुछ न कुछ है जो औरों के अंदर नहीं है तो वो मैं जानना चाहरा हूँ कि वो ऐसा क्या था जहां से कि आपका दिमाग यहां तक सोच पा रहा है कि मैं पूरे इंडिया में इतने बड़े लेवल का चेंज लेकर के आ सकता हूँ एजूकेशन फिल में रेविल्यूशन लेकर के आ सकता हूँ यह सोचना ही बहुत लोगों के बसका नहीं है अगर आप समझ पाए तो बहुत आगे जाओगे लाइफ में एक वो होते हैं जो यह सोचते हैं कि हमें सब कुछ मिल जाए हमें कुछ भी करना ना पड़े दूसरी कैटेगरी होती है लोगों की जिनको जितना मिलता है उसमें भी चोरी चकारी करते हैं या कोशिश करते हैं कि उससे कम दे सामने वाले को जितना की हमें मिल रहा है तीसरी category होती है लोग की जो इनके जैसे लोग होते हैं वो क्या करते हैं वो यह सुचते हैं कि अगर मैंने किसी से एक रुपे भी लिया देखाज़े तो दो ड़ाइसो रुपे कुछ भी नहीं होता है दो ड़ाइसो रुपे अगर मैंने लिया तो कैसे उसको 400 रुपे की value जब आप अपने आपके उपर खर्च करते हैं, तो आने वाले समय में लोग गूगल पर आपको सर्च करते हैं. क्या बात है? यह अपने अभी बनाया है यह यह कोई पुराना आपका वह है? बनते राता है इसे. अपने अपने बन जाता है. एक अपने अपने बनाया है कही आपके अंपने लोग खुपा हुआ है कहीं नगए जो भाहर राना चाहता है. कभी और कभी आपने सोचा होगा कुछ? कभी कभी देखिए एक चीज है, एक चीज है, संगत का बहुत अफर पड़ता है. इस चीज को हमेंसा, संगती का मतलब हलके में ले लेता है, संगती का मतलब है संग संग गती, तो अच्छे लोग के साथ रहेंगे तो संग संग अच्छी गती होती जाएगी, घराब में रहेंगे तो इभी होता है, बट अपने आपको सोचना चाहिए कि हम केवल जी के मर ज की दुनिया में हर कोई दोनों हाथ से लूटने में लगा है हाली हाथ जाने के लिए यह सब को लगा है तो हर कोई को यह सोचना चाहिए कि था कोई इंसान जो इतने कम फीज में इतनी सिक्षा जो महंगी थी जो कमाने का रास्ता था उसको भी एक दम कंपटिशन इतना कर दिय यह समय और समयदार्य बहुत फरका होता है अगर समय रहते समयदारी आ गई तो इंसान काम्याब हो गया बिकिए घर समय इसला गया फिर समयदारी घर दो पेकार है तो सर मतलब कुछ आपको ऐसे चीज़ लाना साहिए जि़। मतलब बच्चों जो तयार हो रहे है उनको यह अब भी अपने दिखे एंटाइम पर दिखे अब आप मेरी बात अई समन्झी? अई समन्झी है यही होता है सर्णिंसर का मोटिवेसन जादे हो जाता है जब आप इस्ट्रगलिंग फेज में हैं, तो कम से कम चीजों को अपने उपर खर्च किजेए जादे से जादे सीखने में खर्च किजेए अगर आपको राजा बनने का सुख है तो गुलाम की तरह मेहनत करना सिखिए तब राजा बनने यह दुख यह दर्द यह सब तेरे अंदर है तू अपने बनाए इस पिजडे से बाहर निकल के देख तू अपने आप में एक सिकंदर है थैंक्यू सो मच सर पर कमिंग बहुत मज़ा आया मेरे को आपके साथ में इंट्रैक करके आम शूर आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया होगा थैंक्यू सो मच जी थैंक्यू